Good morning students. My name is Shikha from Asha National English School and the Good Shepherd Education Centre. Welcome to our online class. Subject is Hindi. Book का नाम है कुमुदनी। चलिए स्टार्ट करते हैं। बच्चों, आपने पिछले वीडियो में ये कविता पढ़ी थी जिसका नाम है अपना देश। आज हम आपको फिर से एक बार रीड कराएंगे एंड then उसके आगे की एक्सरसाइज करेंगे। स्टार्ट करते हैं। एक दिन नीले आसमान में सूरज बन मुस्काएंगे, चांद सितारों से भी सुंदर अपना देश बनाएंगे। हर घर में खुशहाली होगी, होली और दिवाली होगी। हर आंगन में खुशियों के मिलकर फूल खिलाएंगे। भेदभाव का नाम ना होगा, छोटा कोई काम ना होगा। छोड़ के पीछे दुनिया सारी हम आगे बढ़ जाएंगे। ये है पोयम। उसके आगे की एक्सरसाइज में आपको शब्द अर्थ जो अपनी कॉपी में करने हैं, ये आपका एच डब्ल्यू वर्क है। आसमान, आकाश, खुशहाली, खुशियाँ, दुनिया, संसार, चांद, चंद्रमा, भेदभाव, दूसरों को छोटा या अलग समझना, आगे बढ़ना, तरक्की करना, सितारों, नक्षत्रों। इसके आगे की एक्सरसाइज हम देख लेते हैं। स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज आपको एच डब्ल्यू वर्क में दी गई हैं, इसको आपको फिल करनी है। निम्न शब्दों का सही उच्चारण करिए। मुस्काएंगे, खुशहाली, आंगन, खुशियाँ, भेदभाव, इन शब्दों के आपको सही उच्चारण करने हैं। नेक्स्ट, सोचो और बताओ। बच्चे किसी तरह, किसकी तरह मुस्कुराना चाहते हैं? ये आपको अपनी पोयम रीड करने पर इसके आंसर मिलेंगे जो आप करेंगे। नेक्स्ट, कविता की पंक्ति पूरी करो। इसको हमने फिल करा हुआ है, ये आप अपनी एच डब्ल्यू कॉपी में करेंगे। देखते हैं। हम भी आसमान में सूरज की तरह मुस्काएंगे, हम अपने देश को चांद सितारों से भी सुंदर बनाएंगे, सारी दुनिया को पीछे छोड़कर आगे बढ़ जाएंगे, हम हर आंगन में खुशियों के फूल खिलाएंगे। ये है। नेक्स्ट, चलिए सही मिलान करो, मैचिंग करते हैं। फूल, पुष्प, सूरज, सूर्य, चांद, चंद्रमा, दुनिया, संसार, सितारा, नक्षत्र।
आगे का देखते हैं, आगे के क्वेश्चन आंसर देखेंगे। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर अपने शब्दों में लिखो। पहला क्वेश्चन है, बालक अपने देश को कैसा बनाना चाहता है? इसका आंसर होगा, बालक अपना देश चाँद सितारों से भी सुंदर बनाना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालक हर आँगन में किसके फूल खिलाना चाहते हैं? इसका आंसर है, बालक हर आँगन में खुशियों के फूल खिलाना चाहते हैं। थर्ड क्वेश्चन, बालक नहीं, बच्चों की इस नई दुनिया में किसका नामो निशान नहीं होगा? बच्चों की इस दुनिया में भेदभाव का नाम नहीं होगा। हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं? आंसर है, अपने पीछे की दुनिया छोड़कर हम आगे बढ़ जाएँगे। ये आपको अपनी एच डब्ल्यू कॉपी में करना है। Students, Asha National English School and Good Shepherd Education Centre के ऑफिसेस खुले हुए हैं, जिसकी टाइमिंग है नौ बजे से बारह बजे तक। आप वहाँ से संपर्क कर सकते हैं। आपको न्यू एडमिशन लेना है, न्यू एडमिशन ले लीजिए। बुक्स लेनी है, बुक्स ले लीजिए। आप वहाँ से संपर्क करके ये सब काम कर सकते हैं।